तो मैं अमेरिका मे था और आप जानते हैं कुछ लोगों को गुरू शब्द से बड़ी परिशानी होती है ये चार अक्षर वाला शब्द है आप जानते हैं उन्हें दूसरे चार अक्षर वाले शब्दों से कोई परिशानी नहीं है ये चारक्षर वाला शब्द है गुरू आप गुरू क्यूं है यही बात एक महिला ने मुझसे पूछी आप गुरू क्यूं है क्यूंकि आप अभी ऐसी स्थिती में है आप अपने आसपास की चीजें सिर्फ तब नहीं देखते जब आपकी आँखे खुली होती है बंद आखों में भी आपके दिमाग की कल्पना चलती रहती है न? आपको समझना चाहिए पलक का काम है कि अगर आप इसे बंद कर लें तो दुनिया बाहर यही इसका मकसद है हाया न? पलक का काम है देखिए कैमरा में एक धक्कन होता है जब आप धक्कन लगा देते हैं तो दुनिया कैमरे से बाहर होती है पलक वही है वो कैमरा लेंस की धक्कन की तरह होती है अगर आप धक्कन लगाने के बाद भी देखते हैं तो आपका दिमाग खराब हो गया है हाँ या नो अगर आप ढकन लगाने के बाद भी देखते हैं तो आपका दिमाग सही में खराब हो गया है या दूसरे शब्दों में आपके दिमाग की बुनियादिक शम्ता हैं जो यादाश्ट और कल्पना है दोनों काबू से बाहर हो गये हैं आप नहीं जानते कि अपनी यादाश्ट का इस्तमाल कैसे करें आप नहीं जानते अपनी कल्पना का इस्तमाल कैसे करें बीते कल और आने वाले कल का आपका दुख बस यही है आप अपनी यादाश्ट और कल्पना से काबू खो बैठे हैं अगर अपनी यादाश्ट और कल्पना पर आपका काबू होता तो मैं आपको अपना सहीयोगी मानता मगर अब आप अपनी यादाश्ट और कल्पना पर से काबू खो बैठे हैं इसका मतलब है आपको पागल खाने में होना चाहिए परियाप्त बुनियादी धाचा न होने के कारण आप पागल खाने की बजाए मुंबई में हैं हाँ, आप अपनी यादाश्त और कल्पना पर से काबू खो बैठे हैं इसका मतलब है कि आपके पास दिमाग की ख्षमता का लाब उठाने की काबलियत नहीं है जो इन दो चीजों पर नियंतरण होने पर आप कर सकते थे कुछ हो रहा है, सफलता का आपका विचार ये है कि आपने रोजी रोटी कमाई ठीक है, आपने अपने पडोसी से थोड़ी बहतर रोजी रोटी कमाई तो आप आपके पड़ोसी के पास मारूती है, आपके पास Mercedes है, यह आपकी बड़ी सफलता है मान लीजिए, कल हम हर किसी को Mercedes बाट देते है आप उसमें बैठना नहीं चाहेंगे तो आपको Mercedes की तकनीक की कोई कदर नहीं है आपकी एक मात्र चीज है देखिए क्योंकि मैं रतन टाटा से बात कर रहा था, जो आटो इंडस्ट्री में है इंडस्ट्री से अधिक उनमें आटो को लेकर जुनून है तो एक बार जब हम साथ बैठे थे, हम आध्यात्मिकता या कारोबार की बात नहीं कर रहे थे हम सिर्फ कारों और मशीनों की चर्चा कर रहे थे तो जब हम इन चीजों को देखते हैं देखिए बात सिर्फ इतनी है अगर आप अखबारों में कारों का विग्यापन देखें मैं देखता हूँ ठीक है कोई नया मॉडल है क्या मैं उसे देखता हूँ मेरा उसे खरीदने का इरादा नहीं होता मगर मुझे ये जानने में दिल्चस्पी होती है कि क्या आ रहा है, क्या जा रहा है मैं उसे देखता हूँ, वे कहते हैं leather seat, wood finish ये चीज इस तरह का paint मैं देखता हूँ कि engine कौन सा है transmission कैसा है, gearing system कैसा है gear की समस्या क्या है मैं ये जानना चाहता हूँ, कुछ नहीं सिर्फ leather, paintwork, stereo system ये भगवान इन सबसे car नहीं बनती, ये एक living room है car का मतलब है, engine कैसा है उसका torque कैसा है, BHP कैसा है, transmission कैसा है gearing कैसा है, वो कैसे चलती है क्या करती है, नई, नई ये paintwork के बारे में है क्योंकि car का मतलब है कि वो कितनी चमकीली है और कैसे आपके पडोसी की आँखे चौंधिया देती है आप जानते हैं, दुर्भा के पूर्ण है क्योंकि आपने अपना जीवन ऐसा बना लिया है कि आपके जीवन की गुणवत्ता आपके पडोसी की राय से तै होती है चाहे पडोसी बगल के घरवाला हो या कहीं और कोई और किसी और की राय आपके जीवन की प्रकृती तै करती है क्योंकि खुली आखों और बंद आखों से आप उसी दुनिया को देखते हैं आपको कम से कम अपने जीवन में इतना कमाना चाहिए कि अगर आप लेंस पर ढखकन लगाएं तो उसे बंद होना चाहिए हाँ आपको कुछ नहीं दिखना चाहिए अगर आप चीजें देखते हैं मतलब आपका दिमाग खराब हो गया है ये मत सोचिए कि आप आध्यात्मिक हो गया है नहीं सद्गुरू आखे बंद करने पे मुझे शिव दिखते हैं आपका दिमाग सच में खराब हो गया है आप सिर्फ पागल नहीं आप एक धर्मिक पागल है